पैर के तलवे में जलन होने के घरेलू उपाय। Epsom salt soak. Epsom salt एक प्राकृतिक खनिज है जिसका उपयोग सदियों से दर्द और सूजन से राहत के लिए किया जाता रहा है। गर्म पानी से भरे टब में दो कप एप्सम सॉल्ट मिलाएं। 15 से 20 मिनट के लिए अपने पैरों को इसमें डुबोकर रखें। Aloe vera gel. Aloe vera एक ऐसा पौधा है जिसका इस्तेमाल सदियों से त्वचा की विभिन्न स्थितियों के इलाज के लिए किया जाता रहा है। एलोवेरा आपके पैरों पर त्वचा को शांत और मॉइस्चराइज करने में मदद करता है। एलोवेरा जेल को अपने पैरों पर दिन में कई बार लगाएं। मालिश। पैरों पे मालिश करें जो सूजन को कम करने में मदद करती है और जलते हुए पैरों को राहत देने में मदद करती है। एक सौम्य मालिश तेल या लोशन का प्रयोग करें और प्रत्येक दिन 10 से 15 मिनट के लिए अपने पैरों की मालिश करें। आरामदायक जूते पहनें। बहुत ज़्यादा टाइट या बहुत ढीले जूते आपके पैरों पर दबाव डालते हैं और जलने में योगदान दे सकते हैं। ऐसे जूते पहनना सुनिश्चित करें जो अच्छी तरह से फिट हों और कंफर्ट प्रदान करें। लंबे समय तक खड़े रहने या चलने से बचें। अगर आपको लंबे समय तक खड़े रहना या चलना है तो अपने पैरों को आराम देने के लिए ब्रेक लें। जब आप कर सकते हैं तो अपने पैरों को ऊपर उठाएं और बहुत तंग जूते पहनने से बचें। खूब पानी पिएं। हाइड्रेटेड रहना समग्र स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है और पैरों की जलन से राहत दिलाने में भी मदद करता है। रोजाना आठ से दस गिलास पानी पिएं। धूम्रपान छोड़ दें। धूम्रपान पैरों की नसों को नुकसान पहुंचा सकता है, जिससे जलन हो सकती है। यदि आप धूम्रपान करते हैं तो इसे छोड़ना आपके लिए फायदेमंद होगा और पैरों में जलन के जोखिम को कम करने में भी मददगार होगा। ठंडा पानी या बर्फ। पैर के जलन में तत्परता को कम करने के लिए ठंडा पानी या बर्फ का इस्तेमाल करें। बाल्टी में ठंडा पानी डालें और अपने पैरों को इसमें डालें, इससे जलन कम होगी और आराम मिलेगा। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।